नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। मैं हूं आपका दोस्त ललित कुमार। दोस्तों, आज का वीडियो उन लोगों के लिए है जो कहीं ना कहीं अपने शत्रुओं से परेशान चल रहे हैं, चाहे आपके घर के आसपास या अपने ऑफिस में या कहीं ना कहीं अगर आप अपने शत्रुओं से परेशान चल रहे हैं तो आज का वीडियो आपके लिए है। ध्यानपूर्वक इसे देखिए अंत तक। इसमें मैं ऐसे उपाय बताऊंगा जो आसान हैं और आप कर सकते हैं, जिनसे आपको निश्चित तौर पर लाभ मिलेगा। बस आपको एक काम करना है, अपने किसी भी शत्रु की मरने की कामना ना करें, उसके शांत होने की कामना करें और भगवान से ये दुआ करें कि इन उपायों को करने के बाद वो आपका कुछ बिगाड़ ना पाए, आपका अहित ना करें। ये भावना मन में रखकर आपको उपाय करने हैं। तो चलिए चलते हैं उपाय नंबर एक की तरफ। उपाय नंबर एक में आपको क्या करना है, एक भोजपत्र लेना है, एक अनार की कलम लेनी है और लाल चंदन लेना है। ये सारा सामान आसानी से आपको पंसारी की दुकान पर मिल जाएगा। फिर इससे क्या करना है, अपने शत्रु का नाम लिखना है और इसे किसी मिट्टी की कटोरी में या दीपक में लेकर शहद में डुबोकर किसी वीरान जगह पर इसको दबा देना है। ये उपाय करने करते समय अपने शत्रु का नाम लें और भगवान से दुआ करें कि हे प्रभु, मेरे शत्रु को शांत करें और मेरा कुछ अहित ना करें। अब चलते हैं हम उपाय नंबर दो की तरफ। इस उपाय में आपको क्या करना है, हर शनिवार को एक तीन तीन मुखी सरसों के तेल का बड़ा दीपक घर के मुख्य द्वार के बाहर जलाना है और एक कब जलाना है, सोने से पहले। तीन मुखी दीपक कैसे बनेगा ये मैं बताता हूँ। आपको क्रॉस करके दो लंबी बातियां बनानी है। जो अपने घर के साइड की बाती है उसको नहीं जलाना, बाकी तीनों जला देनी है। इसे बोलते हैं तीन मुखी दीपक। और अपने इष्ट देव से, शनिदेव से ये मनोकामना करें कि हे प्रभु, मेरे शत्रुओं को शांत करें, वो मेरा कुछ अहित ना करें। अब चलते हैं हम उपाय नंबर तीन की तरफ। उपाय नंबर तीन में आपको क्या करना है, अपने शत्रु का नाम एक पीपल के पत्ते पर कपूर के काजल से बनी स्याही द्वारा लिखकर किसी ऐसे स्थान पर दबा देना है जहां पर लोग आते जाते ना हो। एक गड्ढा खोदकर उसमें दबा देना है। इससे भी आपके शत्रु शांत होंगे। यहाँ कपूर का काजल कैसे बनेगा, कपूर को एक दीपक में ले लें और उसे जलाएं, उससे थोड़ा काजल बन जाएगा इसका, ठीक है। ये उपाय करने से निश्चित तौर पर आपको आपके शत्रुओं से छुटकारा मिलेगा।
अगला उपाय है जो शत्रुओं के दमन के लिए है। आपको क्या करना है, साबुत काली उड़द के 38 दाने लेने हैं। इसमें 40 दाने मिलाकर किसी गड्ढे में दबा दें, ऊपर से इसके नींबू निचोड़ दें और ये उपाय करते समय अपने शत्रु का नाम लें और ये विनती करें बजरंग बली से कि हे प्रभु, मेरे शत्रु को शांत करें, वो मेरा कुछ अहित ना करें। ये मनोकामना करते हुए आपको वहाँ से वापस आ जाना है और पीछे मुड़कर नहीं देखना है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हमने बात करी कि क्या आप उपाय करें, कैसे आप शत्रुओं को शांत करें। ये उपाय आप करिए। और अगर आप, आपको आज का वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल Lalit Jyotish samadhan को सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों, इसी के साथ मैं आपसे विदा लेना चाहूँगा आज के वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम।